NEET এবং নেটের প্রশ্ন ফাঁস বিতর্কে উত্তাল গোটা দেশ। তদন্তকারীরা তদন্ত শুরু করেছেন। নিটের প্রশ্নপত্র ফাঁস হলো কীভাবে, সেই সূত্রের খোঁজে তদন্তকারীদের নজরে হাজারিবাগের একটি স্কুল। পোড়া প্রশ্নপত্র থেকে হদিশ মিলল হাজারিবাগের ওয়েসিস স্কুলের।
neet paper leak कांड का झारखंड कनेक्शन सामने आया है। कहा जा रहा है कि नीट पेपर का प्रश्न पत्र सबसे पहले झारखंड के हजारीबाग के ओएसिस स्कूल से लीक हुआ था। ये परीक्षा केंद्र था। इस स्कूल के परिसर में हम मौजूद हैं। ये एक प्राइवेट स्कूल है जिसको सीबीएसई से मान्यता प्राप्त है। NTA ने इस स्कूल को जो है परीक्षा केंद्र बनाया था। आपको बता दें, पटना के लर्न एवं प्ले स्कूल की छत से पटना पुलिस को जले हुए प्रश्न पत्र मिले थे। बिहार की आर्थिक अपराध इकाई ने जले हुए प्रश्न पत्र का मिलान NTA की ओर से उपलब्ध कराए गए मूल प्रश्न पत्र से किया है। वह अब उसको फॉरेंसिक जांच के लिए भेजा गया है। जले हुए प्रश्न पत्र पर सीरियल कोड लिखा हुआ था। ईओयू को NTA से जले हुए प्रश्न पत्र के सीरियल कोड से संबंधित वांछित प्रतिवेदन प्राप्त हुआ है और उससे स्पष्ट हुआ है कि जले हुए प्रश्न पत्र का सीरियल कोड इसी स्कूल का था जो परीक्षा केंद्र था। ईओयू की टीम जो है यहाँ पहुंची थी और यहाँ के कर्मचारियों से पूछताछ की है। ओएसिस स्कूल के कर्मचारियों का जो बयान है वो भी दर्ज किया गया है। ईओयू के सत्यापन में प्रथम दृष्टियां इस परीक्षा केंद्र से प्रश्न पत्र की पैकिंग के संदिग्ध पॉली बैग, संबंधित अभ्यर्थियों से बरामद मूल प्रश्न पत्र की पैकिंग और संबंधित पैकिंग ट्रंक में इन सभी के साथ छेड़छाड़ होना पाया गया है। ईओयू ने सभी सबूतों को जब्त कर लिया है।
NTA का परीक्षा केंद्र था, ये हंड्रेड परसेंट सच है। और मैं NTA में सिटी कोऑर्डिनेटर भी था, मैं I mean city coordinator हूँ। मेरे अंडर में पांच सेंटर्स में एग्जामिनेशन हुआ, ये सत्य है। एक सीरियल नंबर बुकलेट पटना में उसकी कॉपी उनको मिली थी, तो वो बुकलेट हज़ारीबाग का ही था, तो वो बुकलेट नंबर उन्होंने दिया। जांच के क्रम में ये पाया गया कि वो बुकलेट जो नंबर आ रहा था उस इसी सेंटर का था। हमने अटेंडेंस वगैरह चेक किया तो इस सेंटर पे उस बुकलेट में किसी बच्ची ने एग्ज़ाम दिया था, ठीक है। तो आ, ये सारा चीज़ ओके हो गया कि बच्चे ने यहाँ एग्ज़ाम दिया। अब सवाल ये उठता है कि वो बुकलेट पटना पहुँचा कैसे? तो ऑब्वियसली पाँच तारीख को हम लोगों ने S B I Jullu park branch से ये क्वेश्चन ट्रंक्स हम लोगों ने रिसीव किया था और वो उस समय जिस समय रिसीव किया था सी एस और ऑब्जर्वर की मौजूदगी में रिसीव हुए थे। वो फिर यहाँ आया और यहाँ दोनों की मौजूदगी में रखा गया था। और बॉक्सेस जब खुलती है वो करीब सवा एक बजे जो डेजिग्नेटेड टाइम था उस टाइम पे खुलना था। और जैसा कि एसओपी कहता है कि आयरन बॉक्सेस जब भी खुलेगी तो उस समय एक सीएस मौजूद रहेगा, दो डिप्टी सीएस मौजूद रहेंगे, एक NTA का भेजा हुआ ऑब्जर्वर मौजूद रहेगा, दो इन्विजिलेटर मौजूद रहेगा और दो कैंडिडेट्स जो नीट एस्पिरेंट्स होते हैं वो भी मौजूद रहेंगे। ये सभी देखेंगे कि ये सारी एस ओ पीज़ फॉलो की जा रही है, वहाँ कोई गड़बड़ी नहीं है, वो सारी एस ओ पीज़ फॉलो करते हुए सब कुछ किया गया। आपको बता दें कि वो जो बॉक्सेस होती है वो सेवन लेयर्स में होते हैं, तो वो सेवन लेयर्स सब के सामने खोला गया। ये आंसर पैकेट्स जो होते हैं, जो क्वेश्चन बुकलेट्स होते हैं, वो इस तरह के एक प्लास्टिक के इन्वेलप में होते हैं, जो आ, जो टेम्पर प्रूफ होता है, तो उसी इन्वेलप में ही एडेसिव से चिपका होता है। तो नॉर्मली हमारे एग्ज़ाम प्रोसेस में क्या होता है कि 24 जो बच्चे होते हैं एक क्लासरूम में, उन बच्चों के सामने इसको दिखाना होता है कि that it is all sealed. तो बच्चों को टीचर्स दिखाते हैं, आई मीन जो इन्विजिलेटर दिखाते हैं, और फिर कैंची से उनके सामने काटते हैं।
पैकिंग ट्रंक में छेड़छाड़ हुआ, ये ईओयू को यहाँ लग रहा है।
हाँ, मैं पहले इसको क्लियर करता हूँ। तो इसको काटते हैं, तो इसको काटने के बाद बच्चों को सब आंसर बुक्स क्वेश्चन बुकलेट्स बांट दिया जाता है। वो क्वेश्चन बुकलेट्स फिर से उनमें एक सील इस तरह का होता है। बच्चों को बोला जाता है कि सब लोग अपना अपना सील चेक कर लो, सारे बच्चे सील चेक कर लेते हैं। Ten to twelve minutes time उसके लिए होता है। जब कोई रिपोर्ट नहीं करता है तब आगे टाइम हम लोग बढ़ाते हैं। इनकेस कोई भी ऑब्जेक्शन उस दौरान होता है तो वो NTA को रिपोर्ट किया जाता है। जो ईओयू की टीम आई थी उसने इसी पैकेट को, जो अनयूज पैकेट था, इसका अपोजिट एंड दिखाया और दिखाया कि इसके अपोजिट एंड में एकदम बिल्कुल माइन्यूट सा बारीक सा यहाँ कट का कुछ मार्क है, जो उन्होंने बताया कि जो बहुत हाईली स्किल्ड लोग होंगे वही देख सकते हैं।
अच्छा, ये कैमरा पर्सन विशाल राय के साथ शशांक कुमार, एबीपी न्यूज़, हजारीबाग।